साथियों नमस्कार, उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। साथियों Assistant professor chemical science की जो है आप प्रिपरेशन कर रहे होंगे और लगातार अच्छे से प्रिपरेशन करते रहें। ये ना सोचे कि अभी जो एग्ज़ाम कैंसिल हुए 3 मार्च को कुछ सब्जेक्ट के होने वाले थे तो शायद ये 2 जून वाला भी कैंसिल हो जाएगा। आगे पीछे जब भी होगा एग्ज़ाम होना ही है, क्योंकि वैकेंसी निकली हुई है, जो भी सॉल्यूशन होना होगा वो होगा। हो सकता है और पोस्ट बढ़ जाए तो, और सिलेबस बहुत ज़्यादा है, सिलेबस बहुत ज़्यादा है और समय मिल रहा हो तो और अच्छी बात है। अगर डिले होती है एग्ज़ाम छः महीने भी लगते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो अपनी जो तैयारी जो है वो कंटिन्यूस जारी रखें, लगातार तैयारी करते रहें। अगर कुछ ज़्यादा अच्छी रैंक बन गई तो कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन रैंक ना बनी और सिलेक्शन ना हुआ तो दिल पर ठेस पहुंचेगी। तो तैयारी अच्छे से करते रहे और जो भी साथी हमसे जुड़ना चाहते हैं वो भी जुड़ सकते हैं। लगातार तैयारी करवा रहे हैं, अस्सी परसेंट कोर्स जो है एप्लीकेशन पर पूरा करवा दिया है। तो जो साथी जुड़ना चाहते हैं एप्लीकेशन की लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगी और मेरे मोबाइल नंबर भी मिलेंगे। तो तैयारी आप जो है करते रहे, सभी को बेस्ट ऑफ लक। तो जिस रास्ते पे चल रहे हैं उस पर छल पड़े, जिस रास्ते पे चल रहे हैं उस पर है छल पड़े, कुछ देर के लिए मेरे माथे पर बल पड़े, कुछ देर के लिए मेरे माथे पर बल पड़े, हम सोचने लगे कि यार लौट चले क्या, हम सोचने लगे कि यार लौट चले क्या, फिर सोचा यार छोड़ो, चल पड़े तो चल पड़े। तो साहब आज जो है नेम रिएक्शन की बात करते हैं और नेम रिएक्शन जो कौन सी नेम रिएक्शन की, ये आपके सिलेबस में है, Assistant professor का जो सिलेबस है, नेट सेट के सिलेबस में है, नेम रिएक्शन आती है। तो कौन सी रिएक्शन है? Witting Reaction. और साहब Witting Reaction आपको हम याद करवा देंगे आज। Witting Reaction की खासियत क्या है? ये कन्वर्जन करता है कार्बोनिल ग्रुप को, सीओ ग्रुप को एल्किन में, बस ये है इसका काम। कीटोन को एल्किन में कन्वर्ट करना विटिंग रिएजेंट का काम है। विटिंग रिएजेंट का क्या वर्क है? कीटोन को एल्किन में कन्वर्ट करना। और ये है साहब विटिंग रिएजेंट, इसको कहते हैं Wittig reagent. Methylidene triphenyl, methylidene triphenyl phosphorane है ना, मेथिलिडीन ट्राइफेनिल फास्फोरेन, ये जो है विटिंग रिएजेंट का नाम है। और विटिंग रिएजेंट देखो रिएक्शन सिंपल रिएक्शन है। इस रिएक्शन में ये जो है सीओ ग्रुप है, ओके, ये सीओ ग्रुप, इसको किस में कन्वर्ट करना, कुछ नहीं है, ये जो है ये वाला भाग जो है इसको ऑक्सीजन को लेके भाग जाएगा, ये सी एच टू डायरेक्ट जुड़ रहा है यहाँ पर, आपको ये मिल रहा है एल्किन मिल रहा है, बस ये विटिंग रिएजेंट है। समझ में आ गया? रिएक्शन सिंपल है बिल्कुल।
इसके साथ में ये ऑक्सीजन जुड़ गया, आपको ये मिल गया, और ये सी एच टू था, ये ये यहाँ जुड़ गया, बस ये काम है इसका विटिंग रिएजेंट का। अब साहब ये जो काम तो कर रहा है लेकिन कैसे कर रहा है इसकी मैकेनिज्म देखते हैं कि इससे जो है ये फॉर्म हो गया, कीटोन से क्या फॉर्म हो गया, एल्किन फॉर्म हो गया। कैसे फॉर्म हुआ, इसके मैकेनिज्म है अपने पास में। मैकेनिज्म देखिए, चलिए हमारा जो ये विटिंग रिएजेंट है, इस विटिंग रिएजेंट को ये बॉन्ड यहाँ आया तो ये चेंज कर दिया अपनों ने, P H three P plus C H two minus, इसको अपनों ने यहाँ लिखा। ये वाला जो है कार्बोएनायन जो है अटैक करेगा किस पर, कार्बोनिल कार्बन पर, और ये वाला बॉन्ड इधर खिसक गया, कुछ नहीं करना है। यहाँ पर जो ये वाला बॉन्ड यहाँ आया तो माइनस लगा दिया, और इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज लगा हुआ ये ये वाला ये वाला बॉन्ड ये बना दिया। ओके ठीक है साहब, कुछ नहीं किया आपने, ये नेगेटिव पॉजिटिव यहाँ पे बॉन्ड बन गया तो ये बॉन्ड बना दिया, आपको ये मिल गया, ऑक्साफॉस्फेटेन बन गया, इंटरमीडिएट है। आगे जाके क्या हुआ साहब, ये वाला जो बॉन्ड है यहाँ आ गया, तो ये जो ये इस ऑक्सीजन और इसके बीच में क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड बन जाएगा, तो आपको ये मिल गया, ये मिल गया। और ये वाला बॉन्ड जो है यहाँ आ गया, तो यहाँ पर ऑलरेडी सी एच टू है ये, ठीक है, ये बॉन्ड इधर चला गया, तो ये जो है ये वाला पार्ट जो है क्या हो गया, ये बन गया। तो ये विटिंग रिएजेंट ये कर रहा है, कीटोन को किस में कन्वर्ट कर रहा है साहब, कीटोन को एल्किन में कन्वर्ट कर रहा है। ये काम है इसका, सिंपल काम है। अब प्रिपरेशन विटिंग रिएजेंट को प्रिपेयर कैसे करें साहब, तो विटिंग रिएजेंट की P H three P triphenyl phosphine की रिएक्शन करवा दो, इसके साथ में एल्किल ब्रोमाइड के साथ में रिएक्शन करवा दिया जाए, और रिएक्शन करवाई जाएगी तो यहाँ पर जो है सॉल्ट फॉर्म होगा, और ये जो इसकी फेनिल लिथियम के साथ में रिएक्शन होगी, ये जो बन जाएगा साहब L I B R, L I plus B R minus L I B R. इसको क्या चाहिए, पी एच माइनस को एक हाइड्रोजन चाहिए, तो पी एच और एच ये बन गया, बेंजीन बन गया, ठीक है। यहाँ से एच निकल गया, ये क्या बन गया, सी एच थ्री को किस में कन्वर्ट कर दिया, सी एच टू नेगेटिव में कन्वर्ट कर दिया, ये सी एच टू नेगेटिव। और ये बॉन्ड जो है इधर आ जाएगा वापस, ये इधर आ गया तो ये बन गया साहब विटिंग रिएजेंट, विटिंग रिएजेंट बन गया। अब लगा लो जहाँ जहाँ चाहिए, ज़रूरत है विटिंग रिएजेंट की, बढ़िया काम है। पहले विटिंग रिएजेंट बनाया, ये विटिंग रिएजेंट बन गया। अब विटिंग रिएजेंट की रिएक्शन करवाओ साहब, इसके साथ में करवा रहे हैं, यहाँ पर रिएक्शन करवाई तो कुछ नहीं करना, ये तो ऑक्सीजन को छीन के भागेगा और कुछ नहीं, सी एच टू दे जाएगा। विटिंग रिएजेंट जब भी आए माइंड में ये चीज़ होनी चाहिए कि ऑक्सीजन लेके भागेगा और सी एच टू दे के जाएगा, इतनी सी बात है साहब। तो ये जो है सी एच टू दे के जा रहा है यहाँ पर, तो ये बन गया और ऑक्सीजन लेके भाग रहा है ये। यहाँ पर भी साहब यही हो रहा है, ये जो है ये सी ओ है। अब ये है साहब आपके यहाँ से जो है ये वाला ग्रुप देके जाएगा और ये ऑक्सीजन लेके चला जाएगा, तो ये हो जाएगा और ये बन गया। सिंपल है, याद हो गई होगी अभी तक तो। चलिए आगे है ये, इसमें भी क्या है, ये विटिंग रिएजेंट है, क्या करेगा, अरे ऑक्सीजन दिख गया इसको यहाँ पर, ये ऑक्सीजन ले लेगा और ये सी एच टू दे के चला जाएगा, आपका प्रोडक्ट बन गया, बन गया एल्किन बन गया। ओके, यहाँ पर क्या हुआ, इसको विटिंग रिएजेंट को यार यहाँ ऑक्सीजन दिख गया है, सी ओ ग्रुप दिख गया है, क्या करना, ये सी एच टू जो है देके दे ले ले भाई और ऑक्सीजन मेरे को दे दे, मेरे को ज़रूरत है। ये बन गया एल्किन। बहुत सिंपल रिएक्शन थी ये विटिंग। तो उम्मीद करता हूँ ये जो कुछ नेम रिएक्शन हैं आपके सिलेबस में एपी एग्ज़ाम में, उसमें ये रिएक्शन भी काम आएगी। बस थोड़ा सा जब भी कोई क्वेश्चन आए तो अपना माइंड जाना चाहिए कि ये कहाँ से किस टॉपिक से लिया गया है। जैसे इलेवन ट्वेल्थ एन सी ई आर टी वाले बच्चों को भी पढ़ाते होंगे तो उसमें जब कोई पेपर सेट होता है तो उसमें अगर ये आइडिया हो जाए कि ये साहब इस चैप्टर से इस टॉपिक से लिया गया है तो ऑटोमेटिकली इमेजिनेशन हो जाते हैं और उसका आंसर दे सकते हैं आसानी से। ठीक है साथियों, तो अच्छे से पढ़ाई कीजिए। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय, जय हिंद।